हेलो दोस्तों, अगर आप भी Xiaomi का एक टीवी यूज़ कर रहे हो मी का, और आपने भी रिसेंटली अगर आपके टीवी में ये अपडेट आया हो जो parental control का है, जहां पर आपको होम और kids का ऑप्शन मिलता है। काफ़ी लोग ये किड्स सेक्शन में जाने के बाद होम में वापस नहीं आ रहे हैं, आ पा रहे हैं, क्योंकि उनको जब वो किड्स सेक्शन में जाते हैं फिर से जब आप होम में शिफ्ट करते हो तो आपको एक पासवर्ड एंटर करना होता है, और काफ़ी लोगों का यहीं पे कन्फ्यूज़न आ जा रहा है, वो दोबारा से होम सेक्शन में नहीं आ पा रहे हैं, किड्स सेक्शन में ही वो हैं। और किड्स किड्स सेक्शन में जब आप होते हो तो बेसिकली आपको कुछ नहीं दिखता है, सिर्फ kids के ही कंटेंट आपको दिखते हैं। तो ऐसे मेरे पास काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे कि कैसे इसको फिक्स किया जाए, कैसे पासवर्ड setup होगा। काफ़ी वैसे ये आसान सा है, इसके लिए कोई वीडियो बनाने की ज़रूरत नहीं थी, बट काफ़ी लोगों की ये जो कमेंट आ रही थी तो मैंने सोचा कि उन्हें इस पर एक वीडियो बना दिया जाए, हो सकता है काफ़ी लोग ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हों। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को अभी लाइक करिए, चैनल पर पहली बार आए हैं और चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किए हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन प्रेस करिए कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर ज़्यादा कुछ आपको करना नहीं है। अगर आप इस न्यू ऑप्शन पर जाते हो, जो होम का सिंबल है इसके ऊपर अगर आप क्लिक करते हो, अगर आप kids पे जाते हो, मैं यहाँ पर kids पे चला गया, पूरा डेटा यहाँ पर चेंज हो जाएगा, सिर्फ आपको kids के ही कंटेंट दिखेंगे। अब आप देख सकते हो कि यहाँ पर सिर्फ kids बेस्ड कंटेंट आपको दिख रहे हैं। अब अगर आप दोबारा से होम में जाना चाहते हो, मतलब पुराने आप पैच वाल में जाना चाहते हो, जो कि आपको होम के ऊपर क्लिक करना होगा। अगर आप ये फर्स्ट टाइम कर रहे हो तब की मैं बात कर रहा हूँ। अगर आप फर्स्ट टाइम जाते हो, जैसे अगर आप होम के ऊपर क्लिक करोगे तो ऐसे आपको एक पासवर्ड एंटर करने के लिए बोल रहा होगा, जो कि आपको नहीं पता होगा कि क्या पासवर्ड यहाँ पर एंटर करना है। काफ़ी लोगों का यही प्रॉब्लम है कि मैंने तो पासवर्ड setup ही नहीं किया है तो मुझे पता ही नहीं है कि कौन सा पासवर्ड यहाँ पर एंटर करना है। अगर आप फर्स्ट टाइम इसको कर रहे हो तो यहाँ पर आप कोई सा भी पासवर्ड एक 4 डिजिट का set कर सकते हो, जो भी आपको पसंद हो। जैसे कि मैं यहाँ पर 1 2 3 4 कर देता हूँ। ये दोस्तों मैंने ऑलरेडी setup किया हुआ था इसलिए मैं इसको एंटर कर रहा हूँ। आप देख सकते हो मैं इसको यहाँ पर एंटर किया और ये चेंज होना स्टार्ट हो गया, पूरा डेटा फैचिंग होगा और वापस से मैं पैचवाल के होम सेक्शन पे आ जाऊंगा। अब आप देख सकते हो यहाँ पर ये आपको चेंज करना होता है। अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो आप कोई नया पासवर्ड यहाँ पर एंटर कर सकते हो, 4 डिजिट का चेंज हो जाएगा। अगर आप पासवर्ड चेंज करना चाहते हो, जैसे आपने यहाँ पर कोई पासवर्ड एंटर कर दिया था फर्स्ट टाइम, अब आप पासवर्ड को चेंज करना चाह रहे हो तो उसके लिए आपको setting में जाना होता है। स्क्रॉल करके आप नीचे जाइए और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है पेरेंटल कंट्रोल्स का, इसके ऊपर आप क्लिक करिए। चेंज पासवर्ड है यहाँ पर, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको पहले आप पुराना पासवर्ड एंटर कर दीजिए, जैसे मैंने 1 2 3 4 यहाँ पर था, मैंने इसको एंटर किया। अब मैं यहाँ पर न्यू पासवर्ड अगर एंटर करना चाहूँ, जैसे 4 3 2 1, फिर से आपको एंटर करना होगा एक बार, फोर थ्री टू वन। अब क्या है, मेरा पासवर्ड चेंज हो चुका है। अब वन टू थ्री फोर अगर मैं डालूंगा तो नहीं ओपन होगा, मुझे फोर टू थ्री वन ही डालना होगा। तो इस हिसाब से आप तो यहाँ से पासवर्ड को चेंज कर सकते हो। अब अगर आप पासवर्ड भूल गए हो, आपको पता ही नहीं कि क्या पासवर्ड आपने एंटर किया था, बिल्कुल आप भूल गए हो, आपको कहीं पे याद नहीं है, तो उसके लिए आपको एक ही काम करना होगा, आप फैक्ट्री रिस्टार्ट कर देना होगा। उसके लिए आपको एडिशनल सेटिंग्स के अंदर में जाना होता है, फिर उसके बाद में डिवाइस प्रेफरेंसेस पे जाना होगा। इसके बाद में आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना होगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है रिसेट का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा और यहाँ पर रिसेट कर देना होगा। तो इससे क्या होगा, पूरा डेटा आपका क्लियर हो जाएगा। जैसे नई टीवी आती थी बिल्कुल वैसे ही हो जाएगी। तो उसमें क्या होगा, पासवर्ड भी वो जो है ख़त्म हो जाएगा। यहाँ पर आपको कुछ और करना नहीं है। लेकिन अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हो, जो खा, खास करके ज़्यादा लोगों की प्रॉब्लम है, फर्स्ट टाइम जब आप आते हो तो वो नहीं समझ पा रहे हो कि यहाँ पर क्या पासवर्ड हम एंटर करें, तो आप कोई एक नया पासवर्ड अपने मन से आप setup कर सकते हो, वही यहाँ पर काम करेगा। तो I think कि इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपको मिल गया होगा। अगर फिर भी कुछ प्रॉब्लम आती है तो कमेंट करके जरूर बताइए। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा Share करिए, क्योंकि इस नए ऑप्शन में जो भी एक बार किड सेक्शन में जा रहा है वो दोबारा से होम में नहीं जा पा रहा है, काफ़ी उसको प्रॉब्लम हो रही है होम सेक्शन में जाने के लिए। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा Share करिए। चैनल पर पहली बार हैं और चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किए हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन प्रेस करिए कुछ ऐसे ही mi tv से रिलेटेड इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।
Yeah, yeah. Music keeps me dancing.